नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रांड शोते सीक्रेट भी नाम बालू 2022 में क्या कुछ बड़ा बदला होने वाला है और उसको भी नाम बालू के लिए 2022 का तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं अगर आपका नाम का पहला लेटर भी से में सुक्र का होता है इसके साथ ही अधीन भी आता है अब जिनका स्वामी सुक्र है यानी भी वाले भी सवराशी के हैं इसका मतलब हुआ कि भी लेटर वालों के लिए 2022 में सुक्र को की स्थिति ही बताएगी कि आपके लिए कितना सुक और कितना खुसियां मिलेगी कितना क्या प्राप्त होगा तो चलिए जानते हैं विस्तार से आपका बैवाहिक जीवन लव लाइप स्वास्त धन करियर बैपसाय लगबख सब कुछ तो सुरुवात करते हैं आपके करियर से देखिए सुरुवात में थोड़ी साथ धानी रखनी है क्यों देश रहेगा उतना ही जादा आप तरक्की करेंगे हलांकि आप कारी छेदर में किसी को पसंद भी करते हैं तो लोगों के सामने मत बताईए नहीं तो यहां पर थोड़ा सम्मान हानी आपका हो सकता है या कलंक लगने के योग है यानि कि लोग भी वज़ाप के बारे में ग होब बंते हैं आप खुश हैं और मई जून के महने में छोटे मुटे तनाव को छोड़ दें तो आपका हर काम में मन लगेगा और चीज़ें आपके पक्ष में आएगी हलांकि नौकरी अपने काम को पूरे मन से आप करेंगे दूसरी तरफ अक्टूबर और नौंबर के महन कि तोड़ा सा ध्यान रखेगा अपने कार करते हैं जहां भी कारे करते हैं कि जैसे कोई भूल ना हो जाए चुक नहोंजा है बड़ी में कोई गलती ना हो जाए इसलिए यहाँ पर ध्यान रखिएगा पर अगर हम जोगी बैपारियों की बात करें तो बर्स की सुरुआत मे कहीं भी पैसे इंवेस्टमेंट ना करें क्योंकि इस समय आप जहां भी धन लगाएंगे वो बेर्थ का खर्च होगा है फुरी साफधानी रखें और फरवरी से लेकर जो जुलाई तक का वक्त है वो ठीक है आपके लिए सफलता मिलेगी और बैपार में उन्नती भी करेंग हलांकि अगस सितंबर के मेहने में छोटे मोट उता चराव को छोड़ दें तो ये साल खासकर अगस सितंबर को छोड़ का यह निकि नूमबर दिसंबर दो मेहने बहुत अच्छे हैं बैबाही चीवन की बात करें तो थोड़ा संभल के चलना होगा क्योंकि सुरुआत में जीवन में तनाव और रिष्टे की गंभिरता कम होने का यहां पर खत्रा है ऐसे में थोरा सा रिष्टों को बनाये रखें बचाये रखें क्योंकि एक गलत कदम कहीं न कहीं आपके जीवन में थुरी परिसानी लाएगा इसलिए सांत रहें जीवन साथी को अपने रिष्ट तक का वक्त अच्छा है संतान प्राप्ति के योग बने वे हैं संतान संबंदिस सुपसुमाचार मिलेंगे उनकी तरक्की होगी विद्यार्थियों की बात करते हैं बर्स की सुरुवात ठीक है पढ़ाई के परती बस थोरा सा गंभीर हो जाईए क्योंकि किसी भी तरह का भ परसन मिलेगा लेकिन फिर भी जो विद्यार्थी है थोड़ा सा आपको चुनोतियों का सामना करने के लिए तयार रहना है क्योंकि पढ़ाई प्रक्स कीजिए और सुरुवात में थोड़ी से ज्यादा कटना यहां मेहने ज्याद्या करनी पड़ेगी लेकिन दिरे दिरे च चुनोतियां रहेगा प्रेम जीवन में मई जून जुलाई के महिने में थोड़ा से यहां पर ध्यान रखें जगड़े लड़ाई ना करें रिस्तों को समाल के रखें और फिर चीज़ें एक बार अच्छे से फिर व्यतीत होगी धन की बात करते हैं अगर प्रेम भिवा हैं हलांकि इंकम आपका ठीक है बर्स के अंत में लेकिन थोड़ा से ध्यान रखेंगा यदि आप जॉप करते हैं तो आप अच्छी मातरा में धनकमा भी पाएंगे तनकमें बीड़ दे होगा अगर आप बैपारी हैं तो जुलाई के बाद आपके अर्थिक स्तिती भी बढ द्यान रखना है आपको और अगर इस समय आप वहां बेगर चलाते हैं तो संभल के चलाईएगा पीट दर्द की समस्या थोरी सी परिसान करेगी तो ऐसे में गैस बेगरा की प्रॉब्लम से बचे खाने पीने पर ध्यान रखके योगा वेगरा करें तो आपका सुक्री चु आपके लिए चुकि आप होते हैं आजाद ख्याल के और आजादी आपका बहुत प्यारी होती है आप भले ही दूसरों की सुने लेकिन मन की ही करते हैं तो आप बड़े ही साफ दिल होते हैं दूसरों की भावनाओं की कदर करना जानते हैं जरुत के समय लोगों की परवाह क छोटी मोठी चीजों को छोड़ दें तो में स्थिरता है और धन के मामलों में तो बस ये समझ लें कि आप इंकम बढ़ाने में सफल होंगे और खर्चे बढ़े वे हैं तो थोरा सा उस पर भी ध्यान दें कि अध्युक्त